नेक्स्ट धार्मिक समुधायों के नाम से पहले दी आता है the Hindus, the Muslims, the six मैंने आपको बतला थे जो community होती है जो राष्टरीता होती है उससे पहले दी लगाते हैं जैसे English लोग the English, France के लोग the French इसी तरी के से धार्मिक समुधायों होते हैं, communities होती हैं उससे पहले हम दी लगाते हैं और पुर्वल इनको रखाया जाता है the Hindus, the Muslims, the six तो जो धार्मिक समुधायों होते हैं उससे पहले हम दी लगाते हैं next rule है, summit, club और trust के नाम से पहले दी लगाते हैं और अगर नहीं भी जोड़ा है तो जह हम लिखते हैं तो जनरली हम दी लगा देते हैं next step, वंसर्जों के नाम से पहले दी आता है दा मराठास, दा पेश्वास, जब दा मराठास की बात हो तो इसका मतलब जो मराठास थे, जो उनके वंसर्जों से उनकी बात हो रही दा पेश्वास, उनके वंसर्जों से दा मुगर्स तो उनके वंशाज जोगी बात को रहे हैं, पूरा जोगी अनका ठीक था कुनवा था उसे पहले हम दी लगाते हैं तो यहांपर आपको ध्यान रकना है जो वस्तु यूनीक है उससे पहले दी का प्रेयोक होता है निचे जो अपनी अपने यूनिक होती असे पहले दियाता है देफिले लेकिन जो बड़ी चीजे हैं थावर्ड तो यह आप में पढ़ा भी ओ, निगें जो फ्रेसी में कई वारे हम उसकोफ छाब है यहां पर sentence है, the sky is dark and the moon is shining, भई, moon है, भोगोलिक पिंट है, दा संदा मून, उसी तरीके से sky, unique चीज़ है, उससे पहले दा लगाते हैं, आपने सुना भी होगा, in the sky, birds are flying in the sky, हम यूज़ करते हैं, in the sky, लेकिन हम पता नहीं हो, ता भई, दा क्यों लगाया, तो जो unique चीज़ ह हैं, उससे पहले हम दा लगाते हैं, birds are flying in the sky, कैसे भी, दा सी, हमने पढ़ा था, Pacific Ocean, Atlantic Ocean, Arabian Sea, जो बड़ी चीज़े हैं, खास हैं, गौर्ड मेरे से उससे पहले हम दा लगाते हैं, इसी देख के वह सी हो, नाम भी ना हो, तो भी हम दा ही लगाएंगे, दा सी seems calm today, समूदर आ टाउन, और इन दा कंट्री, क्या तुम ताउन में रहतो हो, आया है, किसी टाउन में रहतो है, या कंट्री में, इन दा कंट्री, तो कंट्री से पहले हमने दा लाएंगे, तो जो चीज़े होती हैं, उन से पहले हम दा लगाते हैं, environment, we must protect the environment, हमें अवश्य environment को protect करना चाहि तो यहाँ पर दा इन वार्मेंट लगाया है, तो जो वस्तु यूनिक हैं, उससे पहले हम दीगा प्रयोग करते हैं, दा वर्ड, दा यूनिवर्स, दा स्काई, दा कंट्री, दा इन वार्मेंट, दा अट्मस्फेर, इसको ध्यान रखिएगा, अगर कोई रूल ध्यान नही इस तरीके नोट्स बहुत काम को होते हैं, नेक्स्ट, जो यूनिक चीज़ हैं, उनसे पहले हम दा लगाते हैं, लेकिन इंग्लिश में दिक्कत ही होती है, जो रूल होता है, वो आगए जाकर उसी की जो अदा एक्सेप्शन आयाता है, कि यहाँ पर यह नहीं लगाना, यह कभी भी गॉड्स अब दी नहीं लगाते हैं, और हैल और हैवन से पहले भी नहीं आयाता है, बस पाइलेमेंट का जो धियान रखिएगा, गो टू हैल, भई यह तो कई बार सुना होगा, भाड में जाओ, तो हैल से पहले दी नहीं लगाते हैं, यहाँ पर लगाए यह नही अगर हम गॉड्स और ही उस खर योぜ यह रहा है, आजे कहीं पर भी लिखें, अगर हम भी लिख रहा हैं व पीच में लिख रहे हैं, और गॉड्स कामका भाइब हो अगर ही, तो है. इस पहले पर लेखें जैंकि बिर्च में से जाहें पर धृजिए, का यहाँ फिल एक लि चाहरा है जुडिशेरी इन से पहले हम लगाते हैं लेकिन पार्लेमेंट से पहले नहीं लगाते हैं ध्यान रखेगा नाम से पहले दी का प्रिवुग होता है सुनाओगा, the sun rises in the east, in the word, in the east, कुछ phrases होती है, इनमें आना ही आना, in the word, in the east, यह होता ही है, in the country, होता ही होता है, लेकिन अगर इनके साथ में जो होता है, कोई इस तरह से हो, जैसे, eastern हो, western हो, adjective लगा के तौर पर नहीं यूज करा जाए, northern हो, तो इससे पहले कोई article नहीं आता इस्थान is in western India, western, यहाँ पर adjective के तौर पर यूज करा है, नहीं आया, northern Europe, इन से पहले article दी नहीं आया, तो जब हम केवल दिशा के तौर पर यूज करते हैं, दिशाओं के नाम से पहले, तो दी का प्रयोग होता है, दिशाओं के नाम से पहले दी का प्रयोग होता है, और ज नेक्स्ट है, जब इस्पेस का अर्थ अंत्रिक्ष होता है, तो इस्पेस से पूर आर्टिकल का प्रयोग नहीं होता, लेकिन यदि इस्पेस जगह के अर्थ में होता है, तो दी का प्रयोग होगा, भई अगर इस्पेस जो है, यूनिवर्स के सेंस में होता है, जैसे फर्स्ट एक्जाम्बल है एस्ट्रोनॉट्स ड्रीम आफ गोइंग टू इस्पेस जो एस्ट्रोनॉट्स है वह सपना देखते हैं इस्पेस में जाने का तो यहां पर जो इस्पेस है वह अंतिरक्षी बात हो लिए तो दी नहीं आया लेकिन अगर इस्पेस का जो करने कोशिक करें वह सपेस वाज कॉछिएंट लेकिन इस्पेस का जगह बात हो रही तो जगह पर करने ती तो इस लिए को छाज़ए लिए को इंडीट कर रहा है तो जब यूनिवर्स की बात और नहीं आना और वैसे हम इस पेस के जगे के तौर बात करें तो हम दा लगाते हैं नेक्स्ट है एतिहासिक इमारतों के नाम दा ताजमेल दा रैट फोर्ट भई जो भी मेजर चीज़ों होती है जैसे बतला होटल है, कलाब है, निउस पेपर कोई खास चीज़ों होती है तो यह भी अपने आप में एक खास चीज़ है दा ताजमेल दा रैट फोर्ट एक मेजर चीज़ है कोई परानी घटनाव बहुत बड़ी जो नई जो घटना है वो इससे पहले दा लागा सकते हैं तो जो मेजर इंसीरेंट्स होते हैं बड़ी यह होती हैंthree भी जो गली होती है उसे पहले दा लगाते हैं वर्थ ने वहां पर भी आया था जो ड्रक रस्ट होते हैं रामायन जन महाभारत इंसे पहले लागाते हैं यह लिए प्रॉपर नाउन अगया था जैसे विक्टोरिया ज़ू उससे पहले प्रपर नाउन अगने तो नहीं आएगा आ है इसी तरहरी से पहले प्रपर नाउन आ तो कि दॉ एरपोर्ट नहीं होगा तो जब कोई प्रॉपर नाउन किसी बिडिलिंग से पहले आए तो दा नहीं लगाते हैं लेकिन कोई बिडिलिंग है खास बिडिलिंग है तो दा लाएं दा ताजमेल आप इस दा ताजमेल के उससे ध्यान रखेगा आपको जितनी भी मेजर चीज़े उससे पहले आप दा लगा सकते हो एक example ध्यान रखो उससे आप बाकी के example अपने दिमाग में ध्यान रख सकते हो व्यक्तियों के पद से पहले दी आता है दा Portuguese चेरमेन दा डाइरक्डर जो मेन पद होते हैं, खास पोस्ट होती हैं, उससे पहले दिए आता है, वो यूनिक होती है, डिफिनिट होती हैं सेकंड है। द्वारा किया स्क्राइए एक खास पॉस्ट होती है उनसे पहले हम दा लगाते हैं इग्जुक्टिव डायरेक्टर वो डायक्टर है वो डायक्टर पोस्ट है उससे पहले हमने दा लगा दिय को अब भई इन दोनम अंतर है यहीं पर confusion होता है जो हम कहते हैं कि हमारा sentence कई बार गलत हो गया हमें सब्सक्राइब यहां पर होता है कायदे में दार डारेक्टर आएगा वैसे तो प्रोप लिए अपर नारेक्टर होहां पर कई लोग है उनमें यह करेकटर यहां पर यहां पर यहां पर आंपर यहां पर लगाईन कंगहा। next put the before the names of musical instruments बही musical instruments होते हैं उनसे पहले हम दा लगाते हैं ध्यान रखिएगा जैसे he plays the piano he can play any piano इसका मतलब यह है कि कोई भी piano उसे play कर सकता है तो जो musical instruments होते हैं उनसे पहले हम दा लगाएंगे यह आपको बिल्कुल ध्यान रखना है next सबस्ट है, He is learning the guitar, मुजिकल इंस्ट्रूमेंट है, इससे पहले हमने दी लगा है, तो मुजिकल इंस्ट्रूमेंट से पहले आपको दी लगाना है, ध्यान रखेगा, मुजिकल इंस्ट्रूमेंट से पहले आपको दी लगाना है, When दी is omitted, the reference is to the purpose for which the building exists, भै, यह ध्यान रखना है आपको, जैसे महार लेजिए, आप हॉस्पिटल गए, इलाज कराने, तो आप धी नहीं लग होगें, ठीक है? और अगर आप हॉस्पिटल किसी और परपस से गए, तो इसका मतलब किसी से देखने गए, तो इसका मतलब दी लगा होगे, तो जो बिल्डिंग जो है कोई इमारत वो जिस उंदेश्ठ से बनी है है अप सी उदेश्ठ के लिए वहां तो आप दी नहीं लाओगे तो आप दी नहीं लाओगे तो आप दी नहीं लाओगे अगर वही आपका उद्देश यह है जैसे कॉलेज में गए हो पढ़ने तो दी नहीं आएगा और किसी और मकसद से गए हो तो दी आएगा यहाँ पर है फस्ट I had to go to hospital for treatment के लिए गया तो यहाँ पर दी नहीं आया है क्यों क्योंकि treatment के लिए गया हो जो building है उसका जो उद्देश है treatment का आप उसी मकसद से गयो तो आप दी नहीं लाओगे क्योंकि आप उसी मकसद से treatment के मकसद से गयो नेक्स्ट है I am going to court to get custody of the children मैं court जा रहा हूँ चिल्लन की custody लेने के लिए तो जो court जाने का परपस है वह वह है कि court का जो कार्या कश्टेडी कोई जगडाय डिस्ट उसके उपर आप जा रहो तो वही परपस है जो building है उसी उद्देश से आप जा रहो अब दाक कैसा है जैसे I went to the hospital to see my cousin मैं hospital गया अपने कजन को देखने के लिए I went to the hospital तो इसका मतलब आपका परपस पढ़ना नहीं है किसी और मकसद से आप गए हो जो building है उसका जो उद्देश है आप उसी उद्देश से जा रहो तो आप दी नहीं लगा होगे ठीक है I went to hospital इसका मतलब आप treatment कराने गए हो I went to hospital इसका मतलब आप treatment कराने गए हो और I went to the hospital sentence आगे होगा इसका मतलब आप treatment कराने नहीं किसी और मकसद से गए हो मिलने या कोई भी परपस हो सकता है पार्ट्स ऑफ बॉड़ी से पहले दी स्पैसिक कंडिशन में आता है बही जो पार्ट्स ऑब बॉड़ी होते हैं उनसे पहले हम दी लगाते हैं लेगन यहां पर भी चीज़े बदल लाती हैं कुछ जगे जैसे ही वास वूंड़िड उसके चोड़ लगई इन हिस आई अब हिज होता है हिज आई तो दा नहीं आएगा क्योंकि फिर तो बीच माने आने से लिए ना शुरू में आएगा ना बाद में आएगा ठीक है आई हर्ट माई आम मैंने अपनी आम मेरी आम में चोट लगई आई हर्ट माई आम यहां पर माई आगा तो इससे पहले दा नहीं आ नेक्स्ट, I use my hands to type यहां पर कोई आर्टिकल नहीं आएगा, फोट, she touches her nose, पजसेव पर अगर हर को हटा दूं तो फिर आएगा दा नोस, यहां पर दियान डखना है, बॉर्डी पार्ट से पहले दी लगाते हैं, लेकिन पजसेव प्रॉनाम िहता है तो दी भी नहीं लगाते विस सरनेम भाई यह बहुत इंपर्टेंट है और कई बार हम देखते हैं यह आसपास जनरली जो कार होती हैं उनमें हम लिखा हुए दिखते हैं कि जो सरनेम होता है उसे प्रूरल से कर देते हैं इसको मतल़ पूरे परिवार की बात हो यह पूरे परिवार क को दिखाना चाहो तो दाला होगय हुए और सरनेम के आग geschत पूरे परिवार रहे हैं चतनी परिवार में 6-5-4 छोग हो सभी की बात हो रही है तो Sansa सरनेम, कि बात हो यह में पर है हम दाला आते हैं और यहाँ पर códigoす dizer लगा परिवार है सिंह का उसकी बात हो रही है, have a family tradition, उनका family tradition है hosting, a big thanksgiving party, जो thanksgiving dinner, जो अभिवादन, शुक्रिया करने वाले जो दिनर होते हैं, उनको देने का, host करने का उनका अपनी परंपरा है, तो ये सिंह, एक परिवार है, उसकी बात हो रही है, third, we had a wonderful time at the party, हमारा बहुत organize करा गया था, अगरवार्स द्वारा, तो यहां पर अगरवार्स जो है, ये पूरा एक परिवार है, husband, wife, उनके बच्चे, कोई भी हो सकता है, तो दा अगरवार्स, तो कार पर भी लिखा हो, कई बार देखते हैं, दा सिंह, दा कार्स, दा सिंह, दा अगरवार्स, कुछ भ मतलब यहां पर पूरे पटेल की बात नहीं कर रहा हूं, इहां का मतलब एक परिवारर है पटेल का, उनकी बात हो रहे है, तो जो पलिवार है, उनको जानाजाता है, Successful Businesses, अपने Successful वैपार के लिए, उनकी community में, तो जो उनकी Community है, पाटेल की उनमें, इस परिवार को, ये एसी टारेटल पोश्ट से किसी वक्ति को डिनोट करना हो तो टारेटल और पोश्ट से पहले दी का प्रयोग होता है वहीं बतला है जो खास przyp觉得 चेर्मन डायक्टर एंसे पहले दिलारता है एक्जूगरेटिव इंचीनियर इनसे बहला हम दिला देते हैं इसी तरीकitchen望 से जो पोस्ट होती ए यह भी यह भी पोस्ट हम दhouse यह इंसे पहले दिल लेकर लेर्टीम पुराना रोल centu द यह दूसरे से connected ही होते हैं बस उनके हम अलग अलग जो है forms में पढ़ते हैं noun in opposition के case में है जो common noun होता है उससे पहले हम दीखा प्रियो करते हैं भई noun in opposition से मतलब क्या होता है यह जो है एक noun है ठीक है यह तो है proper noun ठीक है यह common noun poet यह common noun common noun है इससे पहले धी लगाया है यह opposition इसी की जो है व्याक्या कर रहा है जो tag हो रहे है the poet was famous तो यह जो बरावर में जो noun आया common noun यह इससी की विश्ष्ष सा बतला रहा है व्याक्या कर रहा है तो यह opposition है ठीक है इन से पहले हम दी लगाते हैं जाकिर की बात ओरी है जो printer है इस laborious महन्ति है तो यह जो noun है common noun printer इससे पहले दा लगा और यह बरावर में होता है इसकी विक्षय कर रहा है तो इससे पहले हमने दी लगा है तो कोई भी noun महिष दा पिंटर इस उसी बरावर होना जाहिए महिष दा सिंगर इस अबस्तूमन टीक है महिष दा पिलियर इस अबस्तून कैसे भी हो बरावर में हमें लिखाक Glory डा लगवाओ क्योंकि यह उनीच कर आप दख कर दख दा चाहिए ना कई जो है वो डैफिनिट चीज पर ही आकर के ग्हां भी यहां है धीन लहीं लॉटर्थ जब्ला और सब्सक्राहब पहले हमें दी नहीं लगाना हम confused हो आते हैं जो time expression words हैं जैसे week week month कोई भी हो उससे पहले हम जो है दा का use नहीं करते हैं जैसे मालों यह next month तो इससे पहले दी नहीं आएगा next year, next day, next night, next morning, next evening, next noon कोई दी नहीं आना पहले उसी तरी के से last month, last year, last day, last night, last morning, last evening, last noon इससे पहले दी नहीं आता, तो यहाँ पर example है, the director comes here next week, next week है इससे पहले दा नहीं आना है और director है भई पोस्ट है तो इससे पहले दा आएगा, he came here last night, तो जब last लिखाओ तो नहीं आना है तो यह हमें ध्यान रखना है, कई वार हम confuse रहाते हैं इससे यह वो rule है, जिनके साथ हम नहीं लगाते हैं, क्योंकि हमें एक चीज़ ध्यान रखना है, जिनके साथ में दा आता वो तो ध्यान रखना है जिनके साथ में नहीं आता वो भी हमें ध्यान रखना है क्योंकि हम कहीं ऐसा नहीं वहाँ पे दा लगा दें तो यह चीज भी हमें ध्यान रखनी है यहाँ पे कुछ ऐसे प्रॉपर नाउनें जिसके साथ में दा नहीं लगाते है जैसे physics भी फिजिक्स है सब्जेक्स से पहले आपने कभी लगाई नहीं होगा याद करने वाला रूल ही नहीं है अगर मैं कहूं कभी आपने कोई भी सब्जेक्ट लिखाओ इंगलिश हिंदी कोई तो नहीं लगाते और यह अलड़े बता भी चुके हैं भाष्टा से पहले नहीं लाएंगे भी स्विमिंग इस अपैस्ट एकसाइस स्विमिंग के सेंडेस अगर आपने बनाया हो तो उसमें कभी दा नहीं लाते हैं तो यह ध्यान रखना है महीनों के नाम जनवरी फर्वरी मार्च इनसे पहले नहीं लाते जो इस चीज़े मैं बतला रहा हूं इनसे पहल कभी आपने तासन्देः यूज नहीं कर रहा होगा किसी खास स्विमिंग उठीज हुआ है लेकिन जो नहीं कर दावण से महीनों से पहले भाषा के नाम पेहले यूज नहीं नहीं करते हैं से नाम से और खाने के नाम से पहले हम कभी भी कोई अटिकल नहीं लाते हुआ पर इस चीदि कुछ अभवाद हो या दो या आते हैं पहुंगे जैसे मैं आपको बत लाओं सब्सक्राइब एडिया एडिया आई लइंच भी एडिया ट॥ी एडियां अभी एडिया अब यहां पर और लेकिन एकृट्टिव और तो लाद होते हैं अब इसमें भी एक चीज़ और सकती है दा लुंच आय हैड कि येस्टरडे आगए कम सेंडेंस ऊगा येस्टरडे वाज ये डिलीश येश। तो ये खास लंच की बात वह दाग घू लेकिन लेकिन हमने अलग-अलग आटिकल यूस करें तो उस context में जिसमें यूस हुआ है उसमें हम ध्यान रखते हैं तो जो मैंने रूल जो पतला हैं अभी और भी है कवे काफी सार रूल है जो मैंने आपको बतला हैं बहुत important है ध्यान रखने जो यह रूल से हो सकता हैं इनमें confusion हो आप इस वीडियो को दुबारा दिखना है अगर कोई डाउट सोंगे तो वो किलियर हो जाएंगे आपके